हेलो मेरे प्यारे बच्चों, तो कैसे हो आप सभी लोग? बच्चों उम्मीद करते हैं आप सभी लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, तंदुरुस्त होंगे और अपनी अपनी पढ़ाई में पूरी तरीके से व्यस्त होंगे। मैं मनमोहित आपका हिंदी अध्यापक Doubtnut के इस बेहतरीन प्लेटफॉर्म पर सभी विद्यार्थियों का बहुत बहुत welcome करता हूं, स्वागत करता हूं। तो प्यारे बच्चों हो जाइए तैयार, हम लोग एक और नया टॉपिक, जी हां वो टॉपिक जिससे आप लोग रहते हो कंफ्यूज। जी हां बच्चों, बहुत सारे बच्चों की डिमांड थी कि सर संधि करा दो, संधि करा दो। यस, तो भाई आज हम टॉपिक आपका रहेगा संधि, और संधि का करेंगे हम आज one shot revision. One shot revision यानी कि एक ही लेक्चर में आपका ये टॉपिक फिनिश। जी हां बच्चों, तो आज वन शॉट रिवीजन में संधि की बात करेंगे, आज हम संधि को कंप्लीट करेंगे। क्लियर है बच्चों? तो भाई बिना किसी देरी के, बिना किसी व्यवधान के आप लोग कृपया करके अपनी पेन उठाइए, कॉपी उठाइए और हमारे साथ मेहनत करने के लिए तैयार हो जाइए। भाई देखो, मैं यहां मेहनत कर रहा हूं तो मैं चाहता हूं कि बच्चे भी मेहनत करें, और बच्चों की मेहनत किससे कैसे दिखती है कि भाई अगर आप पेन के साथ बैठते हो, कॉपी के साथ बैठते हो, तो भाई एक जरूरी चीज मैं आपको बता दूं, इससे चीजें जल्दी याद हो जाती हैं। भाई आप अगर सुन रहे हो, आप अगर समझ रहे हो और आप अगर लिख रहे हो तो भाई आपको चीजें जल्दी याद हो जाती हैं, और ये चीजें जो हैं लॉन्ग टाइम के लिए यानी कि हमेशा के लिए याद रहती हैं। ये साइंटिफिकली प्रूफ हो चुका है। क्लियर है? तो अगर आप चाहते हो कि भाई आगे जाके बड़े आ, क्या बोलते हैं, बड़ी क्लास के अंदर, कंपटीशन के अंदर अगर हम सही तरीके से अपनी प्रिपरेशन करके जाएं तो भाई आपका जो फाउंडेशन है, आपका जो बेस है वो भाई स्ट्रांग होना चाहिए। क्लियर है? भाई बड़े बड़े लोग यहां पर आटके अटक जाते हैं, संधि हो गई, समास हो गया। क्लियर? तो भाई अगर अभी से अभी से इसको स्ट्रांग करके चलोगे तो भाई आगे जाके भाई इसमें कोई आपको हरा नहीं सकता। क्लियर है? भाई समास आपको पढ़ा चुके हैं, वन शॉट करा चुके हैं, समास कराया हमने, अब संधि की बारी है। और एग्जाम के अंदर बात करी जाए तो संधि और समास से हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन आते हैं, आपको बता दें हम आप। क्लियर है? बात समझ में आ गई? तो बिना किसी देरी के हम अपनी क्लास की शुरुआत कर रहे हैं। भाई अपना स्टार्ट करते हैं। चलो भाई, तो क्या अध्ययन करेंगे आज? जो अध्ययन करेंगे एक बार नजर डालते हैं। आज हम जिस अध्ययन करने जा रहे हैं वो है संधि। आपको पता ही चल गया होगा, संधि की परिभाषा पढ़ेंगे। क्लियर? संधि का अर्थ जानेंगे, संधि किसे कहा जाता है, संधि की परिभाषा क्या होती है, अरे भाई ये संधि आखिर है क्या भला। क्लियर? तो भाई आज हम जानेंगे कि आखिर संधि है क्या। क्लियर? संधि के प्रकार यानी संधि के कितने भेद होते हैं। क्लियर है? बात समझ में आ गई? तो आज के इस टॉपिक में ये कवर करेंगे। क्लियर? और वन शॉट में आज हम पूरी संधि को फिनिश कर देंगे। क्लियर? आओ आगे चलते हैं। तो सबसे पहले समझते हैं कि आखिर ये संधि है क्या, संधि किसको कहा जाता है।
क्लियर है? संधि के कितने प्रकार हैं, ये सब बात की बात है, पहले संधि तो समझ लें। क्लियर? चीजों को समझना बहुत ही अति आवश्यक होता है भाई। चीजें अगर समझ के आप करोगे तो जीवन में कभी नहीं भूलोगे। ध्यान से समझना, रट्टा मारना नहीं है, रट्टाफिकेशन करना नहीं है, चीजों को समझ कर करोगे तो कभी चीजें भूलोगे नहीं। क्लियर? चलो तो पहले समझते हैं इसकी परिभाषा। तो भाई संस्कृत जो, जो संधि है वो संस्कृत का शब्द है। संधि किसका शब्द है? संधि संस्कृत से निकला हुआ है, संस्कृत का शब्द है। और दो वर्णों, वर्ण में स्वर या व्यंजन, क्लियर, दो वर्णों के मेल से होने वाले विकार। विकार किसको कहते हैं भाई? विकार कहते हैं परिवर्तन को। किसको कहते हैं? परिवर्तन को। इंग्लिश में बोले तो चेंजेस। क्लियर है? चेंज। तो दो वर्णों के मेल से होने वाले परिवर्तन को, विकार को संधि कहते हैं। वेरी सिंपल। क्लियर है? बात समझ में आ गई भाई? दो वर्णों के मेल से इसमें होने वाले विकार को ही संधि कहा जाता है। क्लियर? संधि निरर्थक अक्षरों से मिलकर सार्थक शब्द बनाती है। क्लियर? और संधि में प्राय शब्द का रूप छोटा हो जाता है। क्लियर? तो संधि की अगर बात आएगी तो आप एक ही चीज समझना, एक लाइन में दो वर्णों के मेल से होने वाले विकार को संधि कहा जाता है। क्लियर? दूसरे अर्थ में बताएं तो संधि का सामान्य अर्थ है मेल। इसमें दो अक्षर मिलने से तीसरे शब्द की रचना होती है, इसी को संधि कहा जाता है। ये लो जी, क्लियर? बात समझ रहे हो भाई? संधि का सामान्य अर्थ है मेल। कहते नहीं किसी में संधि कर दो यानी समझौता करा दो, मेल मिलाप करवा दो, है ना, संधि, समझौता। क्लियर? तो इसमें दो अक्षर मिलने से तीसरे शब्द की रचना होती है, इसी को संधि कहा जाता है। बात समझ में आ गई तो बोलो यस यस। चलो भाई आगे बढ़े। तो भाई सरल शब्दों में दो शब्दों यानी शब्दांशों के मिलने से नया शब्द बनने पर उनके निकटवर्ती वर्णों में होने वाले परिवर्तन यानी विकार को संधि कहा जाता है। भाई मैंने आपको तीन, है ना, तीन चीजें बताई हैं, आपको जो समझ में आए, जो अच्छा लगे, आप समझ के आप उस पर पकड़ बना सकते हो, उसको आप, है ना, डेफिनेशन में लिख सकते हो, इसके अर्थ के रूप में लिख सकते हो, इसकी परिभाषा के रूप में लिख सकते हो। सबसे सिंपल दो वर्णों के मेल से, है ना, उसमें होने वाले विकार को, परिवर्तन को संधि कहा जाता है। वेरी सिंपल, क्लियर? यहां तक चीजें समझ में आ गई? चलो आगे बढ़े। चलो भाई आगे बढ़ते हैं। तो संधि दो शब्दों के से मिलकर बना है, सम और धि, यानी कि संधि। क्लियर? इसका शाब्दिक अर्थ है मेल या समझौता, अभी मैंने आपको बताया। क्लियर? यानी कि मेल करा दो, इसका समझौता करा दो, यानी कि संधि करा दो। क्लियर? जब दो वर्णों का मिलन अत्यंत निकटता के कारण होता है तब उसमें कोई ना कोई विकार उत्पन्न जरूर होता है। क्लियर? दो वर्ण जब आपस में मिलते हैं निकटता होने के कारण, तब उनमें कोई ना कोई परिवर्तन होता है और वही परिवर्तन संधि का है ना नाम दिया जाता है उस परिवर्तन को। उसी परिवर्तन को ही संधि कहते हैं, उसी परिवर्तन को संधि के नाम से जाना जाता है। जब दो शब्द मिलते हैं तो पहले शब्द की अंतिम ध्वनि, पहले शब्द की अंतिम ध्वनि, ध्यान से सुनना, पहले शब्द की अंतिम ध्वनि और दूसरे शब्द की पहली ध्वनि, यहां पर अंतिम और यहां पर पहली, क्लियर। पहले शब्द की अंतिम ध्वनि और दूसरे शब्द की पहली ध्वनि, ये आपस में मिल जाती हैं, ये आपस में मेल कर लेती हैं, समझौता कर लेती हैं, क्लियर। और इसमें जो परिवर्तन निकलता है, इस परिवर्तन, इस समझौते से, इस मेल से जो विकार उत्पन्न होता है, जो परिवर्तन होता है भाई, उसी को संधि कहा जाता है। क्लियर, यहां तक समझ में आ गया? अब तो बहुत अच्छे और आसान भाषा में समझा रहा हूं, बिल्कुल सिंपल, इससे ज्यादा सिंपल कुछ नहीं हो सकता। पहले शब्द की अंतिम ध्वनि और दूसरे शब्द की पहली ध्वनि, ये आपस में मिलकर जो परिवर्तन लाती हैं उसी को संधि कहा जाता है। अर्थात जब दो शब्द आपस में मिलकर कोई तीसरा शब्द बनाते हैं तब जो विकार उत्पन्न होता है, जो चेंजेस होती है, जो परिवर्तन होता है, उसी को संधि कहा जाता है। क्लियर है? बात समझ में आ गई? चलो भाई, आप जैसे उदाहरण के तौर पे देखो, क्योंकि उदाहरण से हम अच्छा समझते हैं। क्लियर? जब तक उदाहरण ना दिए जाएं तब तक हमारे पल्ले नहीं पड़ता, ऐसे ही है ना? तो भाई उदाहरण से समझते हैं, जैसे कि महेश है ना, महाधन ईश महेश, मन धन बल मनोबल, गणेश का करेंगे गणधन ईश, सम धन तोष संतोष, देव जमा इंद्र देवेंद्र, भानु जमा उदय भानुदय। क्लियर है? बात समझ में आ गई? क्लियर हो गया? महाधन ईश, पहले का अंतिम और दूसरे का पहला, ये जो ध्वनि है ना, ये दोनों आपस में मिल गई तो बन गया आ और ई महेश। क्लियर है? मना बल मनोबल, गणधन ईश गणेश, इसी तरीके से देवधन इंद्र देवेंद्र, भानुधन उदय भानुदय। क्लियर है? बात समझ में आ गई? क्लियर हो गया? इसी को संधि कहा जाता है, इसी को संधि कहा जाता है। भाई पहले शब्द की अंतिम ध्वनि, दोबारा बता रहा हूं, पहले शब्द की अंतिम ध्वनि महा, क्या निकल के आ रहा है? आ निकल के आ रहा है। अब दूसरे की पहली, दूसरे शब्द की पहली ईश, क्या निकल के आ रहा है? ई। ये आ और ई बनके ये ए बन गया, ये हो गया महेश। इस तरीके से मनोबल, गणेश, संतोष, देवेंद्र, भानुदय। क्लियर है? इसी को संधि कहा जाता है, यही संधि है।
क्लियर है? क्लियर? ये जो अलग अलग है ये संधि विच्छेद है और ये संधि है, इसको संधि कहा जाता है, यानी कि मेल, दो वर्णों के मेल से जो विकार उत्पन्न हो रहा है उसी को संधि कहा जाता है। क्लियर? संधि समझ में आ गई? अब संधि संधि विच्छेद भी तो समझोगे, है ना। संधि विच्छेद यानी कि पृथक, अलग कर देना। भाई किसी पद को उसके मूल रूप से पृथक कर देना, मूल रूप से पृथक कर देना। अब यहां पे समझ सकते हो, महेश को अलग किया तो महाधन ईश हो गया, मनोबल को अलग किया तो मनः बल हो गया, गणेश को अलग किया तो गणधन ईश हो गया, है ना, संतोष को अलग किया तो सम सम धन तोष हो गया, देवेंद्र को अलग किया तो देवधन इंद्र हो गया, और भानुदय को अलग किया तो भानुधन उदय हो गया। क्लियर है? वही बोला गया है कि किसी पद को उसके मूल रूप से पृथक कर देना यानी कि अलग कर देना। क्लियर? संधि विच्छेद है, इसी को संधि विच्छेद कहा जाता है। संधि समझ में आ गई? अब किसी पद को उसके मूल रूप से अलग कर देना, पृथक का मतलब होता है अलग कर देना। क्या कर देना? अलग कर देना, इसी को संधि विच्छेद कहा जाता है। अर्थात संधि किए गए शब्दों को अलग अलग करके पहले की तरह करना। ध्यान से समझना, पद को उसके मूल रूप से अलग कर दिया तो बन गया संधि विच्छेद, और संधि किए गए शब्दों को अलग अलग करके पहले की तरह करना ही संधि विच्छेद कहलाता है। जैसे हिम जमा आलय बराबर हिमालय, तो ये हिमालय क्या हो गया? ये तो हो गई संधि। क्या हो गई? ये हो गई संधि। और ये अत्यधिक के टुकड़े कर दिए हमने, इसको विच्छेद कर दिए, पृथक कर दिया, अति अलग और अधि अलग, तो हो गया अत्यधिक, ये हो गया संधि विच्छेद। क्लियर है? संधि और संधि विच्छेद इसी को कहते हैं। यहां तक क्लियर हो गया? यहां तक चीजें क्लियर हो गई। आगे बढ़ते हैं। अब महत्वपूर्ण एक चीज जो मैं आपको बता दूं वो है कि भाई हर शब्द का संधि विच्छेद नहीं होता। ये ध्यान से समझना, आज बहुत कंफ्यूजन है लोगों में। क्लियर? क्लियर है? कभी कभी ऐसी चीज होती है जिनके टुकड़े नहीं कर सकते आप। क्लियर है? तो वही बोला गया है कि भाई हर शब्द का संधि विच्छेद नहीं होता है। संधि विच्छेद किसका होता है भाई? केवल तत्सम और तद्भव शब्द का ही संधि विच्छेद होता है। इस चीज को गांठ बांध लो, याद कर लो। किसका किसका होता है? तत्सम शब्द और तद्भव शब्द का ही संधि विच्छेद होता है, और हर किसी शब्द का संधि विच्छेद नहीं होता। क्लियर है? ये इंपॉर्टेंट चीज है, नोट डाउन कर लो। क्लियर? अब तत्सम क्या है, तद्भव क्या है, ये आप तत्सम और तद्भव समझेंगे, लेकिन मोटा मोटा बता देते हैं। तत्सम क्या? जो शब्द संस्कृत से एजेट लिए गए उनको बोलेंगे तत्सम।
क्लियर? और उन संस्कृत शब्दों का परिवर्तित स्वरूप बोला जाता है तद्भव। क्लियर है? कुछ शब्द ऐसे होते हैं जो भाई हिंदी के अंदर हम पढ़ रहे हैं, ये भाई संस्कृत से लिए गए हैं, संस्कृत से लिए गए तो संस्कृत में जैसे बोले जाते हैं वैसे हिंदी में बोले जाते हैं, यानी कि ज्यों के त्यों, जैसे वहां वैसे ही हिंदी में भी बोले जाते हैं, वो तो है तत्सम। और उन्हीं का परिवर्तित स्वरूप, यानी कि हमारे अपने हिसाब से हमने उसे डिजाइन किया, उस शब्द को, है ना, हमने अपने हिसाब से डिजाइन कर लिया, भैया वो हो गए तद्भव, यानी कि उन्हीं संस्कृत शब्दों का परिवर्तित स्वरूप हो गया तद्भव। तो तत्सम और तद्भव शब्द का ही संधि विच्छेद होता है, हर शब्द का संधि विच्छेद नहीं होता। ये बिल्कुल नोट कर लो, गांठ बांध लो उस चीज का। क्लियर? बात समझ में आ गई? चलो जी, वेरी गुड, आगे बढ़े। यहां तक क्लियर है टॉपिक? चलो यहां तक समझ में आ गया, वेरी गुड। आओ भाई, संधि के भेद, सबसे बड़ी चीज, संधि के कितने भेद? तो भाई संधि के होते हैं तीन भेद। इसको डायग्राम भी देख रहे हो आप, इसको ध्यान से समझ लो। क्लियर? इसको आप ध्यान से देखो। पहला क्या है? स्वर संधि, दूसरा है व्यंजन और तीसरा है विसर्ग। ये तीन तरह की संधि होती हैं, ध्यान से समझना इस चीज को। क्लियर? बात समझ रहे हो? स्वर संधि, क्लियर? ये स्वर है, ये व्यंजन है और ये विसर्ग है। इस तरीके से अगर बात करी जाए तो तीन संधियां होती हैं, तीन प्रकार की संधियां हैं। देखो लिखा भी है, स्वर संधि, व्यंजन संधि और विसर्ग संधि, तीन संधियां हैं। क्लियर है? बात समझ रहे हो? एक एक करके हम डिफाइन करेंगे कि स्वर संधि क्या होती है, विसर्ग व्यंजन क्या होती है, विसर्ग क्या होती है। क्लियर है? बात समझ में आ गई? आओ भाई आगे बढ़ते हैं। भाई स्वर संधि, भाई स्वर संधि की बात कर रहे हैं हम, तो स्वर संधि यानी कि जब स्वर के साथ स्वर का मेल हो, जब स्वर के साथ स्वर का मेल हो, क्लियर है, और तब जो परिवर्तन हो उसी को स्वर संधि कहा जाता है। क्लियर है? बात समझ में आ गई? स्वर से स्वर का मेल, क्लियर है? स्वर के स्वर का मेल यानी कि दोनों के मिलने से जो परिवर्तन हो रहा है स्वर संधि कहलाएगा। क्लियर? भाई स्वर के साथ स्वर के मेल से जो परिवर्तन होता है उसी को स्वर संधि कहते हैं। हिंदी में स्वरों की संख्या कितनी है? ग्यारह है। क्लियर? जब दो स्वर मिलते हैं उससे जो तीसरा स्वर बनता है उसी को स्वर संधि कहते हैं। वेरी सिंपल। क्लियर है? आ से और सिंपल सी बात, आ आ इ ई उ उ री ए ऐ ओ औ, ये क्या है? ये स्वर है। बात समझ में आ गई? चलो वेरी गुड, आगे बढ़े। दूसरे शब्दों में भाई स्वर वर्ण के साथ स्वर वर्ण के मेल से जो विकार उत्पन्न होता है, विकार का मैंने आपको बताया, कंफ्यूज मत होना, विकार का मतलब होता है परिवर्तन, विकार का मतलब होता है चेंजेस। क्लियर है? बात समझ में आ गई? चलो, स्वर वर्ण के साथ स्वर्ण स्वर वर्ण के मेल से जो विकार उत्पन्न हो उसी को स्वर संधि कहा जाता है। क्लियर हो गया? क्लियर? स्वर संधि क्लियर? क्लियर। अब अगर बात करें जैसे विद्यार्थी, विद्याधन अर्थी, क्लियर, सूर्योदय, सूर्य जमा उदय, मुनीन्द्र, मुनि जमा इंद्र, कवीश्वर, कविधन ईश्वर। क्लियर है, बात समझ रहे हो? महेश महाधन ईश महेश। तो भैया ये विद्यार्थी, सूर्योदय, मुनीन्द्र, कवीश्वर, महेश, ये सब क्या है? ये भैया संधि है और इसके टुकड़े कर दिए, ये हो गया संधि विच्छेद। दोनों दोनों मैं बता रहा हूं आपको। क्लियर? विद्यार्थी के टुकड़े करे विद्या जमा अर्थी, सूर्योदय के टुकड़े करे सूर्य धन उदय, मुनीन्द्र के टुकड़े करे मुनि जमा इंद्र, संधि विच्छेद करिया। कवीश्वर का संधि विच्छेद कवि धन ईश्वर, महेश का संधि विच्छेद महाधन ईश महेश। क्लियर हो गया? आप पता कैसे लगाया? देखो भाई, विद्या क्या निकल के आया? आ जमा आ, छोटा आ, आ और आ, सिंपल सी बात है, स्वर के साथ स्वर मिलके बना। क्लियर है, बात समझ रहे हो? इसी तरीके सूर्य आ निकल के आ रहा है, क्लियर है? और उ, इसी तरह से इसमें मुनि, इसमें छोटी की मात्रा, और ई इंद्र या ई, ई और ई, कवि ई, इसी तरीके से बड़ी ई, ई और छोटी और बड़ी ई मिल रही है। इसका लास्ट और इसका पहला, इसका लास्ट और इसका पहला, पहले शब्द के अंतिम स्वर, क्लियर, और इस दूसरे शब्द का पहला, पहला अक्षर। ठीक है भाई, निकलने वाली ध्वनि जो है महाईश महेश। क्लियर हो गया, यहां तक समझ में आ गया। अब स्वर संधि के भेद होते हैं, ये स्वर संधि के पांच भेद होते हैं। क्लियर है, इंपॉर्टेंट है, ध्यान से समझिए, आराम से एक एक करके नोट करेंगे और हम इस पर प्रैक्टिस भी करेंगे। क्लियर है, बहुत सारा मटेरियल है, बहुत सारे उदाहरण है, बहुत सारे एग्जाम्पल है, चिंता करने की कोई बात नहीं है। और वो वो है जो इंपॉर्टेंट है, जो आपके परीक्षा के दृष्टिकोण से बहुत इंपॉर्टेंट है। क्लियर भाई, स्वर संधि के कितने भेद होते हैं भैया? पांच भेद होते हैं, पांच भेद होते हैं। कौन कौन से? दीर्घ संधि, गुण संधि, वृद्धि संधि, यण संधि, अयादि संधि। क्लियर है? याद करो एक एक करके, एक एक करके याद करोगे। और मैंने क्यों बोलता हूं लिखो भैया, याद यहां पर देखा आपने, मेरे मुंह से सुना आपने, अब अपने नोट्स तो बनाओ। अब जब कॉपी में लिखोगे तो ये आपके बन गए नोट्स। और भैया नोट्स जिसके पास होते हैं भाई, वो सिंपल सी बात है, वो विद्यार्थी जो होता है ना भाई, ये लगा लो टॉपर्स की श्रेणी में आता है, इस चीज का ध्यान रखना, उसे किसी से कोई चीज मांगनी नहीं पड़ती। क्लियर है? खुद के नोट्स अगर तैयार होते हैं तो किसी से कोई चीज मांगनी नहीं पड़ती हमको। क्लियर है? हम खुद पर डिपेंड रहते हैं। जब भी कोई चीज हुई समझ में नहीं आया, तुरंत फटाफट नोट्स देखे और दोबारा से रिकॉल, दोबारा से चीज याद, हम भूलते ही नहीं। क्लियर? इसीलिए कहते हैं बार बार लिखो लिखो लिखो, लेकिन ऐसे चीजें याद होती हैं भाई। तो दीर्घ, गुण, वृद्धि, यण और अयादि, ये स्वर संधि के भेद हैं। किसके? स्वर संधि के। स्वर संधि के कितने भेद? पांच भेद। कितने भेद? पांच भेद। चलो भाई आगे बढ़ो। सबसे पहला दीर्घ संधि। दीर्घ मतलब बड़ा, दीर्घ मतलब बड़ा, इस तरीके से ध्यान से रखना, दीर्घ मतलब बड़ा।
जब दो सवर्ण ह्रस्व, ह्रस्व या दीर्घ, दीर्घ को ह्रस्व भी कहा जाता है, ह्रस्व संधि, क्लियर, ह्रस्व संधि या दीर्घ संधि, क्लियर, स्वरों का मेल होता है तो वे दीर्घ सवर्ण स्वर बन जाते हैं। क्लियर, दो सवर्ण ह्रस्व या दीर्घ स्वरों का मेल हो तो वो दीर्घ सवर्ण स्वर बन जाते हैं, इसी को दीर्घ संधि कहा जाता है। क्या कहा जाता है? दीर्घ संधि कहा जाता है इसी को। क्लियर है? ध्यान से समझ लो भाई, दो सवर्ण ह्रस्व या दीर्घ स्वरों का मेल होता है तो वे दीर्घ सवर्ण स्वर बन जाते हैं, इसी को दीर्घ स्वर कहते हैं। क्लियर है? अब समझो, दो सवर्ण स्वर मिलकर दीर्घ हो जाते हैं, ये सबको पता है। और यदि छोटा और बड़ा, छोटी बड़ी या उ और उ और री के बाद वे ही ह्रस्व या दीर्घ स्वर आए तो भैया दोनों मिलकर क्रमशः बड़ा आ, बड़ी ई, बड़ा उ, री हो जाते हैं। इन चीज का ध्यान रखना। क्लियर है? अब जब एग्जाम्पल देखेंगे तब आपको अच्छी तरीके से समझ में आ जाएगा। क्लियर है? कोई कंफ्यूजन नहीं रहेगी इसमें, आराम से समझ में आएगा, टेंशन लेने वाली बात नहीं है। क्लियर? चलो भाई एक एक करके करते हैं। देखो आ बड़ा आ, छोटी बड़ी उ और उ और री के बाद ही सेम टू सेम यही आए। क्लियर है? तो किसको प्रायोरिटी दी जाएगी? बड़े आ को प्रायोरिटी दी जाएगी। क्लियर है? बड़ी ई, बड़ा उ, बड़ी ए, क्लियर है, और री। चलो जैसे छोटा आ और बड़ा आ, पहले का अंतिम ध्वनि क्या निकल के आए? आ, या दूसरे शब्द का पहला अक्षर की ध्वनि निकल के आए छोटा आ, तो क्या निकल के आएगा? बड़ा। दीर्घ मतलब बड़ा, आ निकल के आएगा। छोटा और आ निकले तो भैया आ। क्लियर है? बात समझ में आ गई? इसी तरीके से अत्र धन अभाव, ये हो गया अत्राभाव। त्र छोटा आ निकल के आ गया और छोटा आ है ही, आ और आ मिलके बने बड़े आ, तो स्वर क्या निकलेगा? बड़ा आ। क्लियर? इसी तरीके से अत्राभाव हो गया। क्लियर? कोण जमा अर्क, ये हो गया कोणार्क। मत धन अनुसार मतानुसार, सत्य धन अर्थी सत्यार्थी, धर्म धन अर्थ धर्मार्थ। क्लियर? ये धर्मार्थ है। क्लियर है? उत्तम जमा अंग उत्तमांग, अध्य जमा अवध अध्यावधि। क्लियर है? देह धन अंत देहांत, शरण धन अर्थी शरणार्थी। क्लियर है? तो पहले शब्द का अंतिम अक्षर की ध्वनि और पहले शब्द का है ना अंतिम, ये जो दूसरा शब्द है इसका पहला, उसकी ध्वनि, ये दोनों आपस में जब मिल जाएं तो पहले वाले में आ या आ आए और दूसरे वाले में भी अगर आ और आ आए तो ये निकलेगा बड़ा।
क्लियर? और आ यहां भी निकले छोटा आ, यहां भी आए, तो दोनों आ और आ मिलके क्या बनाती हैं? आ और आ मिलके ये भैया आ बनाती हैं। क्लियर है? ये साफ लिखा हुआ है। ये क्या है? ये नियम है भाई, ये नियम है। जैसे जैसे इसे प्रैक्टिस करोगे वैसे वैसे इसमें महारत हासिल करोगे। संधि विच्छेद संधि करने में पसीने छूट जाते हैं, ध्यान से समझना। क्लियर है? बात समझ रहे हो? अच्छों अच्छों के पसीने छूट जाते हैं। क्लियर? लेकिन बहुत आसान है, बहुत ही आसान है। नियम पढ़ो और संधि विच्छेद करो या फिर संधि करो, है ना। जितना ज्यादा उतना तोड़ो और जितना चाहे उसको मेल मिला दो, समझौता करा दो। चलो भाई, अधिक धन अधिक, ये हो गया अधिकाधिक। पर धन अधीन पराधीन, परम धन अर्थ परामर्थ, अन्य धन अन्य अन्यान्य। क्लियर? धन धमा अर्थी धनार्थी, सूर्य जमा अस सूर्यास्त, देव जमा अर्चन देवार्चन, स्वर जमा अर्थी स्वार्थी। क्लियर है? किसको वरीयता दी जाएगी? बड़े वाले को, बड़ा आ बड़ा ई बड़ा उ। क्लियर है? ए, बात समझ रहे हो? क्लियर हो गया? तो यही है, यही है दीर्घ की पहचान। वेद जमा अंत वेदांत, परम धन अणु परमाणु, वीर धन अंगना वीरांगना। क्लियर? स्व जमा अर्थ स्वार्थ, शास्त्र जमा अर्थ शास्त्रार्थ, आर्थ बड़ा आ, अर्ध जमा अंगनी अंगिनी अर्धांगिनी। क्लियर? कृष्ण जमा अवतार कृष्णावतार, शिव धन आलय शिवालय, भोजन जमा आलय भोजनालय। क्लियर? शुभ धन आरंभ शुभारंभ, हिम जमा आलय हिमालय, सत्य धन आग्रह सत्याग्रह। किस पर जोर आ रहा है? आप जोर आ रहा है। क्लियर? बात समझ में आ गई? इधर आ है और इधर भी आ है तो बड़ा आएगा, इधर छोटा आ है, इधर बड़ा आ की ध्वनि निकल रही है तो भी आ आएगा। बात समझ में आ गई? क्लियर? ई और ई मिलके बड़ी ई। क्लियर? पहले शब्द का अंतिम अक्षर की जो ध्वनि निकल रही है अगर वो छोटी ई है और <coughs> दूसरे शब्द की पहला अक्षर अगर छोटी है तो क्या बड़ी। क्लियर? गिरिधन इंद्र गिरीन्द्र हो जाएगा, कविधन इंद्र कवींद्र हो जाएगा, मुनिधन इंद्र मुनींद्र हो जाएगा, अभिधन इष्ट अभीष्ट हो जाएगा, अतिधन इव अतीव, रविधन इंद्र हो जाएगा रविंद्र, क्षितिधन इंद्र हो जाएगा क्षितिंद्र। क्लियर है? ई और बड़ी ई, ये भी ई क्या निकल के आएगा, क्या निकलेगी इसके अंदर ध्वनि क्या निकल रही है? बड़ी ई। क्लियर? गिरिधन ईश गिरीश, अधिधन ईश्वर अधीश्वर, कविधन ईश कवीश, परिधन इच्छा परीक्षा, हरिधन ईश हरीश।
क्लियर। कपिधन ईश कपीश, वारिधन ईश वारीश, और पुण्यधन ईश्वर मुनीश्वर। इसी तरीके से इधर बड़ी ई है, इधर छोटी है ना, तो तो ई होएगी होएगी। क्लियर। मही धन इंद्र हो गया महेंद्र, नारी धन इंद्र नारेंद्र, पत्नी धन इच्छा पत्नीक्षा, पत्नी की इच्छा, ठीक है। सती धन इच्छा सतीक्षा, नदी धन इंद्र नदींद्र। क्लियर। लक्ष्मी धन इच्छा लक्ष्मीक्षा, सती धन इंद्र है ना सचींद्र। क्लियर हो गया। नारी धन इच्छा नारीक्षा अभी बताया। क्लियर। पृथ्वी धन ईश पृथ्वीश, रजनी धन ईश रजनीश, जानकी धन ईश जानकी, सती धन ईश सतीश, पृथ्वी धन ईश्वर पृथ्वीश्वर। क्लियर है। नारी धन ईश्वर नारीश्वर, नदी धन ईश नदीश। क्लियर है। श्री धन ईश श्रीश, गौरी धन ईश गौरीश। क्लियर हो गया। छोटा ऊ और फिर से छोटा ऊ, इसके में भी छोटा ऊ और इसमें भी छोटा ऊ, ध्वनि निकल के आ रही है। भानु छोटा ऊ आ रहा है, उदय छोटा ऊ आ रहा है, ऊ और ऊ मिलके बड़े ऊ का निर्माण करते हैं। ठीक है भाई, ये क्या है? ये भैया नियम है। क्लियर। भानु जमा उदय भानुदय, गुरुधन उपदेश गुरुपदेश, लघुधन उत्तर लघुत्तर, सुधन उक्ति सुक्ति, विधु धन उदय विधुदय। क्लियर हो गया भाई। लघुधन ऊर्मि लघुर्मि, बहुधन ऊर्ध बहुर्ध, धातु धन ऊष्मा धतुष्मा। क्लियर। अंबुधन ऊर्मि अंबूर्मि, सिंधुधन ऊर्मि सिंधुर्मि। क्लियर है। स्वयंभू उदय स्वयंभूदय। क्लियर। भू धन उत्सर्ग भूत्सर्ग, बड़ा ऊ और छोटा ऊ आ जाए तो बड़ा ऊ स्वर क्या निकलेगा? बड़े ऊ का। क्लियर। भू जमा उद्धार भूद्धार, भूधन उद्धार भूद्धार, भूधन ऊर्ध भूर्ध। क्लियर। चमुधम उत्तम चमुत्तम। क्लियर। वधु धन उत्तव उत्सव वधूत्सव, वधुधन ऊर्मी वधूर्मी, वधुधन उपालंब वधुपालंब। क्लियर है भाई। इनकी जितनी ज्यादा प्रैक्टिस हो जाएगी उतना आपके काम आएगा। क्लियर है, बात समझ में आ गई? क्लियर। तो आगे चलते हैं। बड़ा ऊ और बड़ा ऊ मिलके भी बड़े ऊ का ही निर्माण करेगा भाई। भूधन ऊर्जा भूर्जा, वधूधन ऊर्मी वधूर्मी, भ्रूधन ऊर्ध भ्रूर्ध, सरयुधन ऊर्मी सरयूर्मी, भूधन ऊष्मा भूष्मा। क्लियर हो गया, बात समझ में आ गई? क्लियर। चलो भाई वेरी गुड। अब किस पे चलते हैं? वृद्धि समझ में आ गई? आओ भाई अब दूसरे वाले पे चलते हैं, गुण संधि। पहले बताओ वृद्धि समझ में आई? क्लियर है भाई? नियम पढ़ो और ज्यादा से ज्यादा प्रैक्टिस करो और भाई साहब संधि खत्म। क्लियर। अब गुण पर चलते हैं, गुण संधि।
जब आ और आ, ध्यान से पढ़ो, देखो नियम ही सब कुछ है, नियम और सब कुछ है। देखो छोटा और बड़ा आ के साथ अगर छोटी ई और बड़ी ई, ये कैसे भाई, पहले शब्द का अंतिम और दूसरे शब्द का पहला अक्षर वो वाला हो रहा है। अगर पहले शब्द में आ और आ, दूसरे में अगर ई और बड़ी ई आए तो भैया ए हो जाता है। क्या बनता है? ए बनता है। और जब आ और आ के साथ बड़ा उ और बड़ा उ, छोटा और बड़ा उ हो तो बन जा बन जाएगा ओ। और जब आ और आ के साथ अगर री हो जाएगा तो बन जाएगा अर। क्लियर है? अर बनता है, उसी को गुण संधि कहा जाता है। अब इसे उदाहरण से समझेंगे, अच्छी तरीके से समझ में आ जाए। क्लियर? आओ समझते हैं। छोटा आ और ई मिलके बने ए, जैसे देवेंद्र देवेंद्र, नर जमा इंद्र नरेंद्र, सुरधन इंद्र सुरेंद्र, पुष्पधन इंद्र पुष्पेंद्र, सत्य जमा इंद्र सत्येंद्र, भारत धन इंद्र भारतेंद्र, राजधन इंद्र राजेंद्र और वीरधन इंद्र वीरेंद्र। क्या निकल के आया भाई? पहले का अंतिम अगर आ है और दूसरे का अगर पहला ई, इन दोनों के विकार से जो निकला वो बना ए। देवेंद्र, नरेंद्र, सुरेंद्र, पुष्पेंद्र, सत्येंद्र, भारतेंद्र, राजेंद्र, राजेंद्र और वीरेंद्र। क्लियर है? बात समझ में आ गई? देवेश, देवधन ईश, परमेश्वर, परमेश्वर, नर ईश, नरेश, सुरधन ईश सुरेश, सोमधन ईश सोमेश, गणधन ईश गणेश, दिन जमाईश दिनेश, कमलधन ईश कमलेश। क्लियर हो गया? सर्वधन ईश्वर सर्वेश्वर। नियम पढ़ो, सॉल्व करो। क्लियर है? अब देख लो पहले का अक्षर क्या जा रहा है अंतिम और दूसरे का पहला क्या आ रहा है, दोनों के विकार से क्या है बन रहा है, वही क्या बन रहा है, ए बन रहा है। आ, आ और ई के मिलन से ए बन गया। क्लियर? बड़े आ और ई से ए, जैसे कि महाइंद्र महेंद्र, रमाधन इंद्र रमेंद्र, यदाधन ईश रथेष्ट, राजा धन इंद्र राजेंद्र। क्लियर? आ और ई ए हो गया रमेश, लंकेश, महेश, महेश्वर, उमेश, राकेश और राजेश। क्लियर? तो पहले वाले का अंतिम बड़ा आ आ रहा है और दूसरे वाले का पहला ई आ रहा है, बड़ी ई आ रहा है, ये दोनों मिलके ए का निर्माण करेंगे। क्लियर है? इसी तरीके से अगर छोटा आ आए और उ आए तो मिलके क्या बनेगा? ओ बनेगा। जैसे कि चंद्रोदय। क्लियर है? चंद्र आ आया, आ आया, चंद्र अ और उ आया, इसका अंतिम आ और दूसरे का पहला उ, आ और उ मिलके ओ बन गए, चंद्रोदय बन गए। इसी तरीके से सूर्योदय, सर्वोदय, पूर्वोदय, वसंत उत्सव। क्लियर है? विवाहोत्सव, वार्षिकोत्सव, महोत्सव, नीलोत्पल और परोपकार। क्लियर है? आ और उ के मेल से बना ओ।
क्लियर हो गया? आ और उ के मिल से बना ओ। समुद्रोर्मि, समुद्र धन ऊर्मि, उच्च धन ऊर्ध, उच्चोर्ध, नवोड़ा, सर, सूर्योजी और सुलोर्मि। क्लियर है? ये आ और उ के मेल से ओ का निर्माण होता है। क्लियर है? इसको तोड़ोगे नवोड़ा को तो नव अलग हो जाएगा और ऊड़ा अलग हो जाएगा। क्लियर है? बात समझ में आ गई? अब महोत्सव को अगर तोड़ोगे तो महा अलग, उत्सव अलग, महाधन उत्सव महोत्सव। क्लियर? महो महोपकार को तोड़ोगे तो महा अलग, उपकार अलग। अब इसको जोड़ोगे तो इसमें से आ निकल रहा है, इसमें से उ निकल रहा है, आ और उ मिलके हो जाएगा ओ, तो महा उपकार महोपकार। इस तरीके से करना। क्लियर है? पहले संधि करो, संधि को तोड़ो, विच्छेद करो, अलग अलग करो। महोष्ण महाधन उष्ण, विद्या उन्नति विद्योन्नति, महाधन उदय महोदय, महाधन उद्यम महोद्यम, महाधन उदधि महोदधि, गंगाधन उदक गंगोदक। ओ निकल रहा है। ओ कैसे निकल रहा है भाई? नियम है, बड़ा आ और उ मिलके ओ निकल रहे हैं। क्लियर? पहले शब्द का अंतिम और दूसरे शब्द का पहला। क्लियर है? इन अक्षरों में जो ध्वनि उत्पन्न हो रही है, इनके विकार से, इनके विकार से परिवर्तन हो रहा है, उसी से ओ का निर्माण हो रहा है। क्लियर है? चलो, आ और री अर, मैंने भी बताया था आपको, आ और री मिलके अर का निर्माण करते हैं। ध्यान से समझना। देव और आ आया देव यानी कि आ, देव आया अंतिम, और इसका पहला क्या है? री। आ और री मिलके अर का निर्माण करते हैं। किसका? अर। तो देवधन ऋषि देवर्षि हो जाएगा। क्लियर है? ब्रह्मधन ऋषि ब्रह्मर्षि, सप्तधन ऋषि सप्तर्षि, महाधन ऋषि महर्षि, राजाधन ऋषि राजर्षि। <coughs> क्या निकल के आया? अर। अर कैसे निकलेगा? कहोगे अर कैसे निकलेगा? अरे भाई नियम है, पहले शब्द का अंतिम अगर आए और दूसरे शब्द का अगर पहला री आए तो आ और री, री ऋषि वाला री, क्लियर? आ और री मिलके अर बना देता है। खत्म, फिनिश। क्लियर? यहां तक समझ में आ गया? क्लियर हो गया? क्लियर? चलो अब आगे चलते हैं। वृद्धि संधि, वृद्धि हो रही है, वृद्धि। जब आ और आ, छोटा और बड़ा आ के साथ अगर ए और बड़ी ए हो तो क्या ए बनता है। क्लियर है? और जब आ और बड़ा आ के साथ ओ और आओ हो तो बनेगा आओ। क्या बनेगा? बड़ा आओ।
क्लियर है? ओ से है ना औ, ओ औ, औरत। क्लियर है? औ, उसे वृद्धि संधि कहा जाता है। अब एग्जाम्पल अगर देखेंगे तो समझ में आ जाएगा। क्लियर? नियम ध्यान में रखना, छोटा और बड़ा के साथ अगर ए ए आएगा तो ए, और आ और आ के साथ अगर ओ आ गया और औ आ गया तो बड़ा औ। बात समझ में आ गई? चलो भाई, तो क्या बड़े को तरजीह दी जा रही है, बड़े को तरजीह दी जा रही है। ठीक है भाई, चलो आ और आ प्लस ए ए, ये क्या मिलके बने? ए। अभी हमने बताया नियम कह रहा है। क्लियर? एक एक, एक और एक, एक एक, वित जमा ऐषणा वितैषणा, है ना, लोकैषणा, मतैक्य, नवैश्वर्य, भवैक्य, सदैव, तथैव। क्लियर है? अब ए कैसे आया? ए आया ऐसे, आ और आ। क्लियर है? क्लियर है? आ और आ प्लस ए और ए, ये मिलके अगर आए तो निकल के आएगा ए। क्लियर है? आ बड़ा और छोट ए, ये क्या हो जाएगा? महाधनेश्वर, हो जाएगा महेश्वर। ए, ए का निर्माण ए। ठीक है भाई, क्लियर है? आ और बड़े आ की जगह ओ और ओ आएगा तो बन जाएगा आओ। क्लियर है? बात समझ में आ गई? चलो आगे बढ़े। चलो वनौषधि, वनौषधि <coughs> वन आ, लास्ट आ और पहला आओ। क्लियर? आ और ये आओ क्या बना? आओ, वनौ। क्लियर है? इस तरीके से नियम याद रखोगे, कभी नहीं भूलोगे। वनौषधि, परमौजस्वी, परमौज, जलौद, दंतौष्ट, महौषधि, महोजस्वी, महौज, परमौषध, देवोदार, परमौदार, इस सभी में इस नियम का पालन किया गया है। क्लियर है? पहला अक्षर या तो आ ध्वनि दे रहा है या बड़े आ की ध्वनि दे रहा है, और अंतिम जो दूसरा शब्द है उसका पहला क्या है? ओ आएगा, औ आएगा तो क्या? औ। क्लियर? महो। क्लियर? अब आ जाते हैं यण संधि पर। अब यण संधि की बात करें तो भाई अगर छोटी ई और बड़ी ई के आगे कोई भी जाति यानी कि असमान स्वर अगर होने है ना देखने को मिल जाए तो ई और ई या हो जाता है। क्या हो जाता है? ई और बड़ी ई हो जाएगा या। और उसी तरीके से छोटा ऊ और बड़ा ऊ के आगे अगर आपको कोई स्वर यानी कि छोटा ऊ और बड़ा ऊ ये वा में कन्वर्ट हो जाता है।
क्लियर? इसी तरीके से री के आगे अगर किसी स्वर के आने पर री को रा कहेंगे। क्लियर? री को क्या कहेंगे? रा कहेंगे, रा हो जाता है। इसी को यड़ संधि कह जाते हैं। ये क्या कहते हैं? यड़ संधि कहते हैं। क्लियर है? आओ, ई और आ मिलके या का निर्माण कर रहे हैं। कैसे? यदि और अपि यद्यपि, अति और अधिक अत्यधिक, अति धन अंत अत्यंत, अति धन अल्प अल्पंग, अति धन अल्प अत्यल्प। <coughs> क्लियर हो गया? अत्य या क्या आ गया? या। क्लियर? अत्यल्प अत्यंत अत्यधिक या अध्यप, क्या बना? क्या निकल के आया? या निकल के आया भाई। क्लियर है? कौन कह रहा है? नियम कह रहा है। क्लियर है? बड़ा या, या क्या? जब ई और आ मिल जाते हैं तो या आ जाएगा। जैसे अति, इसमें क्या आएगा? छोटी आ गई, और इसके अंदर बड़ा, शुरुआत किससे हुई? बड़े आ से। ई और आ मिलके या करेगा क्या? अत्यावश्यक, अत्यादि, अत्यानंद और अत्याचार। क्लियर? इधर ई और इधर आ, ई और आ के मेल से बना क्या? विकार उत्पन्न हुआ, परिवर्तन हुआ, बन गया या। लोग कहेंगे कैसे बना? भाई सब नियम है, नियम कह रहा है। क्लियर है? बात समझ में आ गई? इसकी ज्यादा से ज्यादा प्रैक्टिस करोगे आप, जितनी ज्यादा प्रैक्टिस करोगे आप, कॉपी अगर भर दो, मैं तो कहता हूं अगर आपने 10-5 पेज भर दिए ऐसे कर करके आपको याद हो जाएगा, आप कभी भूलोगे ही नहीं। बात समझ रहे हो? क्लियर है? चलो आगे बढ़े, आगे बढ़े भाई, चलो भाई आगे बढ़ते। ई और आ मिलके या का निर्माण करते हैं। अभी बताया सखी और आगमन है ना, सख्यागमन है ना, देवी धन आगम देव्यागम, नदी धन आगम नद्यागम, नदी धन आमुख नद्यामुख। क्लियर है? यहां तक समझ में आ गया? क्लियर? चलो वेरी गुड। ई और उ यू का निर्माण करते हैं, जैसे अति और उत्तम अत्युत्तम। क्लियर? उपर्युक्त यानी कि उपर्युक्त। क्लियर हो गया? प्रतिधन उपकार प्रत्युपकार, क्या आया? यू आया। क्यों आया? कि ई और उ मिल गए इसलिए आया। क्लियर? और एक नियम, ई और उ यू, बड़ा यू है ना, अति धन ऊष्म ये हो गया अत्युष्म, अति धन ऊर्ध्व ये हो जाएगा अत्यूर्ध्व। क्लियर हो गया? बात समझ में आ गया? चलो वेरी गुड। अब आगे चलते हैं। बड़ी ई और उ ये हो जाएगा यू, अभी बताया आपको। स्त्री धन उपयोगी हो गया स्त्री उपयोगी।
क्लियर? इसी तरीके से ई और उ बड़ा यू, नदी ऊर्मी नद्यूर्मी हो जाएगा, ई और ए ये प्रतिधन एक ये हो जाएगा प्रत्येक। क्या हो जाएगा? प्रत्येक। अब अधिधन ऐषणा ये हो जाएगा अध्येषणा, ई और ए ये हो जाएगा बड़े ऐ, अति ऐश्वर्य यानी कि अत्यैश्वर्य। क्लियर? बड़ी ई और ए ये हो जाएगा ए आई बड़े, सखी धन ऐक्य ये हो जाएगा सख्यैक्य, देवी धन ऐश्वर्य हो जाएगा देवैश्वर्य, वै ऐ। क्लियर? नदी धन ऐश्वर्य हो जाएगा नद्यैश्वर्य। क्या हो जाएगा? नद्यैश्वर्य। ऐ ऐ क्यों हुआ? क्योंकि ई और ए का मिलन हो गया। क्या हो गया? मेल हो गया। क्लियर है? पहले शब्द का अंतिम अक्षर और दूसरे शब्द का पहला अक्षर, इन दोनों की जो ध्वनियां हैं आपस में, है ना, वो ध्वनियां बहुत कुछ सिखाती हैं, बहुत कुछ आपको इन्हीं ध्वनियों से जो विकार उत्पन्न होता है, सिंपल सी चीज। क्लियर? वही संधि है। चलो आगे बढ़ते हैं। ई और ओ यो, अति ओज अत्योज, दधि ओदन दध्योदन। क्लियर? ई और ओ यो यो हो गया, अति औदार्य अत्यौदार्य, अति औचित्य अत्यौचित्य। क्लियर हो गया? क्लियर? चलो अनुधन अय अन्वय, वा कैसे निकल के आ गया? क्योंकि भैया उ और आ के मिलन से बना वा। उ कैसे आया? पहले शब्द का अंतिम अनु उ और दूसरे का पहला आ। क्लियर? अय आ आया, उ और आ मिलके वा का निर्माण कर गए। क्लियर? अनु अय अन्वय, अनु अंतर अनवन मनन, मनु अंतर मवंतर। क्लियर है? बात समझ में आ गए? क्या आया? वा आया भाई। मधु अरि मधुअरि, सु अल्प स्वल्प। क्लियर हो गया? क्लियर हो गया? चलो उ और आ ये हो गए वा। क्या हो गए? वा। मधु आलय हो गया मधुआलय, मधु आलय मधुआलय, अभी हमने बताया। लघु आदि हो गया लघु आदि। सुआगत ये हो गया स्वागत, स्वागत को तोड़ेंगे, सु अलग और आगत अलग। स्वागत का संधि विच्छेद बताओ, सु अलग आगत अलग। क्लियर है? मधुआलय का मधु अलग और आलय अलग, ये हो गए संधि विच्छेद। क्लियर? इनको संधि करेंगे तो पहले शब्द का अंतिम और दूसरे शब्द का पहला अक्षर मायने रखता है। इनकी जो ध्वनियां है भाई, इन्हीं के मेल से भैया किसी तीसरे शब्द का निर्माण हो रहा है। ठीक है भाई। उ और ई वी, अनुधन इत अन्वित, अनुधन इति अन्विति। क्लियर? यहां तक चीजें क्लियर हैं तो बोलो हाँ।
चलो वेरी गुड, शाबाश। उ और ई हो जाएगा वी, अनुधन ईषण अन्वीक्षण। क्लियर हो गया, बात समझ में आ गई। उ और ए हो जाएगा वे, अनुधन ऐषण अन्वेक्षण, अभी बताया। प्रभुधन ऐषणा यानी कि प्रवणी प्रभवेषणा, आधा भा आएगा। क्लियर है? ए आ जाएगा ए, वे। क्लियर है? उ और ए वे का निर्माण कर रहे हैं। क्लियर? प्रवेशना। उ और ओ जाएगा वो, गुरु ओदन यानी कि गुरुदन। क्लियर है? बात समझ में है? उ और ओ वो, गुरुदन। क्लियर है? गुरु वोदन, यहां पे वो आएगा, ठीक है। चलो लघुधन ओष्ठ हो जाएगा लघुओष्ठ। क्लियर है? चलो वो कहां से आया कि उ और ओ के मेल से आया, ठीक है भाई। उ और आ ये हो जाएगा वाह, वधु आगम यागे वध्यागम। क्लियर है? री और आ ये रा हो जाएगा, पितृ अनुमति यानी कि पितृ अनुपति, धात्र अंश ये हो जाएगा धात्रांश। क्लियर हो गया? यहां तक समझ में आ गया। इसके बाद बचा री धन ई, ये हो जाएगा री। पितृधन इच्छा पितृक्षा, मातृधन इच्छा मातृक्षा। क्लियर है? बात समझ में आ गए? री, री और ई दोनों मिलके री का प्रतीक्षा, पितृ। क्लियर है? ये आगे निकल के आया, ये से री बोलेंगे। क्लियर है? पितृ रा। अब आ जाता है अयादि संधि। अयादि संधि क्या होती है? अयादि संधि भाई ए, ए और ओ औ से परे, ए, ए और ओ औ से परे किसी भी स्वर के होने पर क्रमशः अय, आय, अब और आओ हो जाता है। क्लियर है? क्लियर? दोबारा समझो। ए, ऐ, ओ, औ से परे किसी भी स्वर के होने पर क्रमशः आय हो जाएगा, आय हो जाएगा, <coughs> अब हो जाएगा, आओ हो जाएगा। क्लियर? इसी को अयादि संधि कहते हैं। क्या कहते हैं? अयादि संधि इसी को कहा जाता है। क्लियर? आओ समझते हैं। क्लियर है? ए और आ मिलके अय बन गया। जैसे कि ने ए आया, ने ए आया नहीं आया, ने ए प्लस आ, ए और आ मिलके बन गए आय। क्या बन गए? बन गए, ये बन गए आय। क्या बन गए? आय। तो ने आय नयन, शयन, चयन।
इन सभी में देखो ए है और इन सभी में आ है। बात समझ में आ गई? ए और आ मिलके अ बन गए। नयन शयन चयन, इसी तरीके से आय, आय कैसे? ए और आ मिलके आय बन गया। कैसे? गायक और नायक, गए धन अक, ए और आ मिलके गायक, नए ए और आ मिलके नायक। बात समझ में आ गई? अब कैसे बना? ओ और आ मिलके अब बना। क्या बना? ओ और आ मिलके अब बना। पो धन अन हो गया पवन, पो धन अन क्या हो गया? पवन। इसी तरीके से भो और अन हो गया भवन, और श्रोधन अन हो गया श्रावण। क्लियर हो गया? श्रोधन अन हो गया श्रावण। क्लियर? क्या बन रहा है अब? क्लियर है? ओ और आ मिलके बन गए अन। क्लियर है? पवन, भवन और श्रावण। औ प्लस आ यानी कि आ। ठीक है जी, चलो औ और आ से बना आओ। अब पौ धन अकिया हो गया पावक। क्लियर? पौ धन अन पावन। इसी तरीके से औ और ई मिलके आवी बनता है। क्लियर? नौ धन एक नाविक, पौ धन इत्र पवित्र। क्लियर? अब ये <clears throat> इसी तरीके से अ और उ आव, भ उक ये हो गया भावुक। क्लियर है? चले भाई और आगे लेके चलते हैं। इस तरीके से स्वर संधि हमारी होती है समाप्त। क्लियर है? अब स्वर संधि के बाद आता है क्या? व्यंजन संधि। क्लियर है? पहली संधि समाप्त, दूसरी संधि है व्यंजन। अब व्यंजन की बारी है। स्वर अगर आपको समझ में आया है तो अब आपकी व्यंजन संधि की बारी है। अब व्यंजन में क्या आता है भाई? देखो, व्यंजन का व्यंजन से, वहां स्वर का स्वर से था। क्लियर? अब क्या है? व्यंजन का व्यंजन से अथवा किसी स्वर से मेल होने पर जो परिवर्तन होता है, जो विकार होता है, क्लियर, उसे व्यंजन संधि कहा जाता है। क्लियर है? यहां तक समझ में आ गए। और दूसरे शब्दों में कहें तो एक व्यंजन के दूसरे व्यंजन या स्वर से मेल को व्यंजन संधि कहा जाता है। क्लियर हो गया? चलो भाई, जैसे शरद चंद हो गया शरद चंद। अब नियम की अगर बात करी जाए तो वर्ग के पहले वर्ण का तीसरे वर्ण में परिवर्तन, किसी वर्ग के पहले वर्ण, क्लियर, किसी वर्ण के पहले वर्ण यानी कि का, चा, टा, ता, पा, इस तरीके से, का, खा, गा, घा, ता, था, दा, धा, है ना, क्लियर है, पा, फा, भा, भा, मा, इस तरीके से का मेल किसी स्वर अथवा प्रत्येक वर्ग के तीसरे, चौथे अथवा अंतस्थ व्यंजन से होने पर वर्ग का पहला वर्ण तीसरे वर्ण में परिवर्तित हो जाएगा, जैसे पा फा बा। ठीक है, आओ देखते हैं, जैसे का हो जाएगा गा में, तीसरा वर्ण क्या है? का खा गा, क्या है तीसरा, ठीक है, तो का हो जाएगा गा, तो हो गया दिग्गज। इसी तरीके से चा हो जाएगा जा, क्लियर, तो हो जाएगा अजंत। क्लियर है, बात समझ रहे हो कैसे हुआ? चा का जा में, क्या कहता है नियम कहता है। क्लियर है, ध्यान से सुनो, दोबारा सुनो, दोबारा समझो, तब समझ में आएगा कि वर्ग के पहले वर्ण का तीसरे वर्ण में, वर्ग के पहले वर्ण का तीसरे वर्ण में, यानी कि का, चा, टा, ता, पा का मेल किसी भी स्वर अथवा प्रत्येक वर्ग के तीसरे या चौथे वर्ण अथवा अंतस्थ व्यंजन से होने पर वर्ग का पहला वर्ण तीसरे वर्ण में परिवर्तित हो जाएगा। का खा गा में हो गया, चा जा में हो गया। इसी तरीके से दिग्गज और अजंत। ठीक है भाई, दिक जमा अंत दिगंत, अच जमा आदि अजाति, दिक जमा विजय दिग्विजय, वाग जमा ईश वागीश। क्लियर है, बात समझ रहे हो? का जा में बदल गया और का गा में बदल गया और चा जा में बदल गया। क्लियर है? आओ और चलते हैं इसी तरीके से टा का ड़ा होना, है ना, सट धन आनन षडानन, पा का बा होना, पा अप जा अब्ज। और इसी तरीके से यदि किसी वर्ग के पहले वर्ण, पहले वर्ण जैसे का, चा, टा, ता, पा का मेल अगर ना, ना पे ये इस तरीके से ना, आदना, ना या मा वर्ण से हो तो उसके स्थान पर उसी वर्ग का पांचवा वर्ण हो जाता है। का खा गा घा अड़ा, टा ठा डा ढा वा। क्लियर है? ता था दा धा ना, पा फा बा भा मा। क्लियर है? इसी तरीके से तो का प्लस मा ये हो गया ड़ा, वाक धन मय ये हो गया वांग वाणमय। क्लियर है? चा और ना वा। क्लियर है? टा और मा ड़ा, इस तरीके से सट धन मास ये हो गया सन्मास। ता और ना ये ना में कन्वर्ट हो जाएगा। क्लियर? उत धन नयन ये हो जाएगा उन्नयन। क्या हो जाएगा? उन्नयन। क्लियर? पा और मा ये, ये वाला मा, तो पा और मा इसका जब मेल होगा तो ये अम्मय हो जाएगा। क्लियर है? क्यों? क्योंकि पा का पांचवा वर्ण क्या होता है? पा फा बा भा मा। क्लियर है? तो यहां पा नहीं आएगा, ये अम्मय आएगा। क्लियर हो गया? ठीक है, चलो भाई इसी तरीके से ता और ना, ता था दा धा ना, ता और ना आपस में मिले और ये हो गया उन्नयन।
क्लियर है? चलो भाई, आधा ना ये आधा ना ये, इस तरीके से उन्नयन, ता ना में बदल जाए। ता का मेल गा घा दा धा बा भा या रा वा या किसी स्वर से हो जाए तो दा हो जाता है, इसको ध्यान में रखना है बस इस तरीके से। क्लियर है? ता का अगर मेल यानी कि पहले शब्द का अंतिम वर्ण जो है, अंतिम अक्षर, ता का मेल अगर गा घा दा धा बा भा या रा वा या किसी स्वर से हो जाए, किसी है ना स्वर से हो जाए तो क्या हो जाएगा? दा। क्लियर है? दा, ता का भाव में हो गया दद भव। क्लियर है? सतभावना सद्भावना तद्भव। क्लियर है? ता और ई दी, जगत ईश, इसी तरीके से भगवत भक्ति है ना, तद्रूप है ना, सदमार्ग, इसी तरीके से ता रा में बदल गया, ता और रा का मेल हो गया। क्लियर है? इसी तरीके से ता और धा, क्लियर है? ता और ई, ये क्या है? स्वर। ता का गा घा दा धा बा भा मा या रा या फिर कोई स्वर, तो ई क्या है? स्वर। ता और ई ये हो गया दी। क्लियर हो गया? इसी तरीके से ता से परे चा या छा होने पर, ता से परे चा या छा होने पर, चा जा या झा होने पर जा, और टा या ठा होने पर टा, और डा या ढा होने पर डा, डा, और ला होने पर आधा ला हो जाएगा। जैसे कि ता और चा उच्च, आधा चा और पूरा चा, ता और चा मिलके ये हो गया उच्चारण। क्लियर? ता और जा, आधा जा और पूरा जा। क्लियर? सतजन यानी कि सज्जन। ता और झा, आधा जा और झा, उत झन झटिका यानी कि उज्झटिका। क्लियर? ता और टा, आधा टा और पूरा ता, तट धन टीका, ये होगा टट्टिका। ता और डा का मेल, आधा डा पूरा डा। क्लियर? उत धन डैन उड्डयन। क्लियर? ता और ला, आधा ला और पूरा ला, उत धन लास उल्लास। क्लियर? बात समझ में आ गई? चलो, ता का मेल यदि शा से हो तो ता को च और शा का छा बन जाता है। शा का क्या बन जाता है? छा बन जाता है। जैसे ता और शा ये होगा छ, उत धन श्वास उच्छ्वास। क्लियर? ता धन शा, इस तरीके से उच्छिष्ट। क्लियर है? इसी तरीके से सच्छास्त्र, क्लियर हो गया? ता और शा, चा और छा बन जाएंगे। चा क्या बन जाएगा, है ना, शा छा में कन्वर्ट हो जाएगा। शा छा में बदल जा रहा है, यहां पर शा छा में बदल गया। क्लियर है? क्लियर है? ता चा और शा छा में बदल गया। ये ता, ये बन गया चा, चा, क्योंकि आधा ता है तो आधा चा हो गया और शा छा में बदल गया। इस तरीके से थोड़ी सी मेहनत करोगे, अगर आप थोड़ा सा ध्यान लगाओगे तो आप अच्छे से इन पर पकड़ बना सकते हो। संधि देखने में है ना आपको बहुत ज्यादा कठिन लगती है, लेकिन जब आप इनकी प्रैक्टिस करोगे, जब आप बार-बार इनकी प्रैक्टिस करोगे तो अच्छे से आ जाएगा ये। क्लियर है? दावे के साथ कहता हूं, क्लियर है? कभी नहीं भूलोगे आप, बहुत ही आसान है, लेकिन बिना प्रैक्टिस के नहीं आएगा, ये भी बता देता हूं आपको। क्लियर है? ता का मेल यदि हा से हो तो ता को दा और हा का धा हो जाता है। ता और हा धा। क्लियर है? उद्धार हो गया, उद्धरण हो गया, तद्धित हो गया। ता और हा का मिलन हो रहा है। क्लियर है? क्लियर है? किसका मिलन हो रहा है? ता और हा का मिलन हो रहा है। ता और हा। क्लियर है? पहले शब्द का अंतिम अक्षर और दूसरे शब्द का पहला, इन दोनों की जो ध्वनियां आपस में मिल रही हैं, क्या कर रही हैं? विकार कर रही हैं, नहीं कर रही हैं? तो नियम कह रहा है कि भाई हा, ता का अगर हा से मिलन हो जाए तो ता का हा हो जाएगा तो ता दा में बदल जाएगा और हा धा में बदल जाएगा। क्लियर है? बात समझ में आ गई? चलो, स्वर के बाद यदि छा वर्ण आ जाए, स्वर के बाद अगर छा वर्ण आ जाए तो छा से पहले चा वर्ण बढ़ा दिया जाता है। क्लियर है? बात समझ रहे हो? देखो साफ साफ लिखा हुआ है आ। क्लियर है? आ, ई, उ, ये क्या है? ये क्या है? आ, आ, ई, उ, ये क्या है? स्वर। और वही कह रहा है स्वर के बाद यदि छा वर्ण आ जाए तो छा से पहले चा वर्ण बढ़ा दिया जाता है। ये क्या है? ये नियम है। क्लियर? अच्छ हो गया, स्वच्छंद हो गया, आच्छ हो गया, आच्छादन हो गया, इच्छ हो गया, संधिच्छेद हो गया। क्लियर हो गया? उच्छ हो गया, अनुच्छेद हो गया। क्लियर है? छा से पहले चा वर्ण बढ़ा दिया जाएगा। क्यों बढ़ा दिया जाएगा? कि स्वर के बाद अगर छा आ रहा है तो। क्लियर है? छा से पहले चा वर्ण बढ़ गया। चलो आगे, मां के बाद अगर का से मां तक कोई भी व्यंजन हो, का कबूतर से लेके मां मछली तक कोई भी अगर व्यंजन आए, क्लियर है, मां के बाद, क्लियर, तो मां अनुस्वार में बदल जाता है। क्लियर है? मां के बाद अगर का, क्लियर है? मां के बाद का से मां तक, का से मां तक कोई भी व्यंजन अगर आ जाए, कोई भी व्यंजन अगर आ जाए तो अनुस्वार में बदल जाएगा मां, जिस तरीके से लिखा हुआ है, मां प्लस चार, ये अनुस्वार में बदल गया। तो क्या बना? किंचित, किम धन चित किंचित, किम धन कर किंकर, समधन कल्प संकल्प। क्लियर है? बात समझ में आ गई? अनुस्वार हो गया। इसी तरीके से यहां संचय हो गया, समधन चय संचय। क्लियर? समधन तोष संतोष, समधन बंध संबंध और समधन पूर्ण संपूर्ण। क्यों? क्योंकि मां के बाद का कबूतर से लेके और मां मछली तक कोई भी अगर व्यंजन आ गया तो ये अनुस्वार में बदल जाता है। किंचित किंकर संकल्प संचय संतोष संबंध संपूर्ण, यही इसका एग्जाम्पल है। क्लियर? मां के बाद अगर मां का द्वित्व हो जाए यानी कि डबल, तो क्या? जैसे मां और मां आधा मां और पूरा मां हो जाएगा, जैसे सम्मति और सम्मान। इधर भी मां है और इधर भी मां है, आधा मां और पूरा मां, आज की मां और मां, मां और मां। क्लियर? पहले शब्द का अंतिम अक्षर है ना, अंतिम वर्ण और दूसरे शब्द का प्रथम, दोनों का मेल हो रहा है, संधि हो रही है। क्लियर है? बात समझ में आ गई? चलो, मां के बाद या रा ला वा शा शा सा हा में कोई भी व्यंजन होने पर मां का अनुस्वार हो जाएगा। कैसे? मां और या आ गया, आ गया। क्या बोला जा रहा है? या रा ला वा शा शा स ह में कोई भी अगर व्यंजन होए तो भाई मां का बन जाएगा अनुस्वार। जैसे कि समधन योग संयोग, समधन रक्षण संरक्षण, समधन विधान संविधान। क्लियर? क्लियर हो गया? ओके, चलो इसी तरीके से संवाद हो गया, संशय हो गया, संलग्न हो गया और संसार। क्लियर है? क्यों हुआ? मां की जगह अनुस्वार क्यों आया, अंकी बिंदी क्यों आ गई? क्योंकि नियम कहता है मां के बाद या रा ला वा शा सा शा हा कोई भी व्यंजन आ जाए तो भाई ये जो मां है ये अनुस्वार में बदल जाएगा। क्लियर है? ऋषि ऋषि र श से परे ना का हो जाता है, परंतु चवर्ण टवर्ण तवर्ण श और श का व्यवधान हो जाने पर न का ड़ा नहीं होता। क्लियर है? दोबारा समझो, री से ऋषि रा शा से परे ना का ड़ा हो जाता है, परंतु चवर्ण टवर्ण तवर्ण शवर्ण है ना, श और सा का व्यवधान हो जाने पर ना का ड़ा नहीं होता। क्लियर है? रा धन ना, ये हो जाएगा ड़ा। ड़ा कब हो जाएगा? जब री से ऋषि र श, क्लियर है, से परे ना का ड़ा, क्लियर है? ये ना ड़ा में बदल जाएगा। जैसे परिणाम का हो जाएगा परिणाम और प्रमाण का परिणाम का हो जाएगा प्रणाम, प्रमाण। क्लियर है? क्लियर हो गया जी। चलो यहां पर रा आएगा, रा प्र रा निकला और मा क्या बन गया, रा में कन्वर्ट हो गया। इसी तरीके ये प्रमाण हो गया, ये रे परिमाण हो गया। परि यानी रा निकल रहा है और ना, रा और ना के मेल से ना रा में बदल गया। चलो सा से पहले अगर आ और आ से भिन्न कोई स्वर आ जाए तो शा को शा हो जाता है। क्लियर? क्लियर हो गया? क्लियर। चलो वेरी गुड। भा शा ये हो जाएगा शा। जैसे अभिषेक, निषिद्ध और विषम। कैसे हुआ, क्यों हुआ? सा से पहले अगर आ आ गया, क्लियर, बड़ा आ गया, क्लियर, ये भिन्न कोई स्वर आ जाए तो भाई शा को शा हो जाएगा। क्लियर है? सा शा में बदल जाएगा, ठीक है ना, सा शा में बदल जाएगा, सा शा में बदल जाएगा। क्यों बदल जाएगा? क्योंकि सा से पहले है ना आ और आ से भिन्न कोई स्वर आ जाए तो। क्लियर है? चलो अब आगे लेके चलते हैं। सा से पहले आ, आ से भिन्न कोई स्वर आ जाए तो शा शा हो जाएगा, स शा हो जाएगा, शा हो जाएगा। क्लियर है? अभिषेक, निषिद्ध और विषम अभी हमने बताया आपको। क्लियर? अब आगे लेकर चलते हैं आपको विषम विसर्ग संधि पर। क्लियर है? स्वर संधि हो गई, व्यंजन संधि हो गई, अब बारी है विसर्ग संधि की। ठीक है भाई, बारी है विसर्ग संधि की। तो विसर्ग के साथ स्वर या व्यंजन मेल से जो विकार हो उसी को विसर्ग संधि कहा जाता है। क्लियर? बात समझ में आ गई? क्लियर? दोबारा पढ़ो। विसर्ग के साथ स्वर या व्यंजन मेल से जो विकार उत्पन्न होता है, जो चेंजेस होती है, जो परिवर्तन होता है भाई, उसी को विसर्ग संधि कहा जाता है। अगर हम दूसरे शब्दों में कहें तो स्वर और व्यंजन के मेल से विसर्ग में जो परिवर्तन हो, स्वर और व्यंजन के मेल से विसर्ग में जो परिवर्तन हो उसी को विसर्ग संधि कहा जाता है। क्लियर हो गया? बात समझ में आ गई? चलो वेरी गुड। इसे हम ऐसे भी कह सकते हैं कि जैसे विसर्ग ये हो जाएगा अंग आहा, ये वाला विसर्ग। विसर्ग के साथ जब किसी स्वर अथवा व्यंजन का मेल हो तो उसे विसर्ग संधि कहा जाता है या उसे विसर्ग संधि कहते हैं। क्लियर है? यहां तक समझ में आ गया? और आगे लेके चलते हैं। नियम क्या कह रहा है भाई, यदि विसर्ग से पहले आ आए और उसके बाद वर्ग का तृतीय, चतुर्थ या पंचम वर्ण आए या या रा ला वा हा रहे तो भैया विसर्ग का उ हो जाता है। इसको ध्यान में रखना बस।
अगर विसर्ग से पहले आ आए और उसके बाद वर्ग का तृतीय, क्लियर है, जैसे यहां पे रा है तो या रा, है ना, बात समझ रहे हो, मना रथ, ये हो जाएगा मनोरथ, इसी तरीके से। क्लियर है, तृतीय चतुर्थ या पंचम, बात समझ रहे हो, तृतीय चतुर्थ या पंचम आए या या रा, तो यहां पे राई है। क्लियर है, या रा ला वा हा रहे तो विसर्ग का उ हो जाएगा, और यदि यह उ पूर्ववर्ती आ से मिलकर गुण संधि द्वारा ओ हो जाएगा, तो उसी लिए ये मनोरथ हो गया है। ठीक है भाई, यहां पर ध्यान रखना। क्लियर है, बात समझ में आ गया। सर धन जा ये हो जाएगा सरोज, ये हो जाएगा मनोभाव, ये हो जाएगा पयोद, ये मनोविकार और ये पयोधर। क्लियर है, बात समझ में आ गई। विसर्ग से पहले अगर आए और उसके बाद वर्ग का तृतीय चतुर्थ या पंचम वर्ण आए या यारा लावा हा रहे तो विसर्ग का उ हो जाएगा, और यह उ पूर्ववर्ती आ से मिलकर गुण संधि द्वारा ओ हो जाएगा। क्लियर है, ये उदाहरण है मनोरथ, सरोज, मनोभाव, पयोद, मनोविकार और पयोधर। ठीक है, क्लियर हो गया। अब और आगे जाके जाके सरोवर, तजोमय, यशोदा, पुरोहित, मनोयोग। क्लियर है, चलो आगे लेके चलते हैं। यदि विसर्ग के पहले ई आए या उ आए और विसर्ग के बाद का वर्ण हो का, खा, पा, फा, तो भैया विसर्ग शा में बदल जाता है। क्लियर है, बात समझ रहे हो, शा षटकोण वाला सा। ठीक है, जैसे निकपट यानी निष्कपट, निफल निष्फल, निष्पाप और दुष्कर। क्लियर है, विसर्ग के पहले अगर ई आया नहीं आया, ई ई ई ई या दू, ई या उ, दू उ, और विसर्ग के बाद का वर्ण जो है वो अगर का आए, पा आए, फा आए, क्लियर है, तो भाई विसर्ग का हो जाएगा शा। क्लियर है, निष्कपट, निष्फल, निष्पाप और दुष्कर। चलो, विसर्ग से पूर्व अगर आए, बड़ा आए और बाद में अगर का खा या फिर पाफा हो तो कोई परिवर्तन नहीं होता, कोई परिवर्तन नहीं होता। जैसे कि प्रातः काल है ना, पहपान, अंतःकरण, अपने अंतःकरण में झांक कर देखो कि आप क्या हो, अंतःपुर। क्लियर, इनमें कोई परिवर्तन नहीं हुआ है। क्यों नहीं हुआ है? क्योंकि विसर्ग से पूर्व आ आ और बाद में अगर का खा या पा फा आए तो कोई परिवर्तन नहीं होगा। क्लियर हो गया।
चलो आगे बढ़ते हैं। यदि ई से लेके ऊ के बाद विसर्ग हो और इसके बाद रा आए तो ई ऊ का ई बड़ी ई और बड़ा ऊ हो जाएगा और विसर्ग लुप्त हो जाएगा। क्लियर? छोटी और ऊ के बाद विसर्ग हो, क्लियर, और उसके बाद रा आए तो छोटी ई और ऊ ये बड़ी ई और बड़ा ऊ में बदल जाएगा, विसर्ग इसका लुप्त हो जाएगा। जैसे निरव ये हो जाएगा नीरव, नीरव, नीरस, निरोग या फिर दूराज। क्लियर है? चलो, यदि विसर्ग के पहले आ और बड़ा आ को छोड़कर कोई दूसरा स्वर आ जाए, बड़ा आ, क्योंकि स्वर तो केवल दो ही तो नहीं होते। क्लियर है? ग्यारह स्वर बताए थे हमने आपको। चलो, तो कोई दूसरा अगर स्वर आए तो विसर्ग के बाद कोई स्वर हो और किसी वर्ग का तृतीय हो, चतुर्थ हो या फिर पंचम हो। क्लियर है? तृतीय, चतुर्थ, पंचम की मतलब अगर बात करी जाए तो क्या, क्या कौन सी बात कर रहा हूं? का, खा, गा, घा, ड़ा। एग्जाम्पल बता रहा हूं मैं आपको। एक, दो, तीन, चार, पांच। ये देखो क्या है, ये तृतीय है, ये चतुर्थ है और ये पंचम है। इस तरीके से बात कर रहा हूं। तृतीय की बात आएगी तो ये हो जाएगा, चतुर्थ की बात आएगी तो ये हो जाएगा और पंचम की बात आएगी तो ये हो जाएगा। इस तरीके से। क्लियर है? बात समझ में आ गई? चलो भाई, तो यदि विसर्ग से पहले आ और आ को छोड़कर कोई दूसरा स्वर आए तो विसर्ग के बाद कोई स्वर हो तो किसी वर्ग का तृतीय, चतुर्थ, पंचम वर्ण हो या फिर यार अलावा हा हो तो विसर्ग के बाद स्थान में रा आ जाएगा। जैसे कि निरुपाय, निर्झर, निर्जल, निर्धन और दुर्गंध। <clears throat> क्लियर है? निधन उपाय, निधन <clears throat> झर, नि जम जमा जल, नि जमा धन, दु जमा गंध। क्लियर है? चलो आगे चलें। चलो, निर्गुण, निर्विकार, दुरात्मा और दुर्नीति। क्लियर हो गया? निधन गुण, निर्गुण, निधन विकार, निर्विकार, दुधन आत्मा, दुरात्मा, दुधन नीति, दुर्नीति, निधन मल, निर्मल। क्लियर हो गया? चलो और आगे लेके चलते हैं। यदि विसर्ग के बाद चा छा शा हो, विसर्ग के बाद चा छा, छा छत्तीस वाला छा है, ठीक है, शा शलगम वाला, तो भाई विसर्ग का शा टा ठा शा हो तो भाई शा और ता, क्लियर, था सा हो तो शा हो जाता है। क्लियर है? जैसे कि निधन चय, ये हो गया निश्चय। क्या आया? विसर्ग के बाद चा आया।
निधन छ, ये हो जाएगा निश्चल। क्या आया? छ। क्लियर है, बात समझ में आ गई? निस्तार, निस्सार, निशेष और निष्ठीव। क्लियर है, बात समझ रहे हो? ये शा और ता था शा, ये सब शा हो जाएगा। क्लियर है? चलो अब लेके चलते हैं आगे। यदि विसर्ग के बाद आगे पीछे अगर आ हो और पहला आ और विसर्ग मिलकर ओ हो जाता है, क्लियर है, और विसर्ग के बाद वाले आ का लोप हो जाता है। क्लियर है? विसर्ग के बाद वाले आ का लोप हो जाता है तथा उसके स्थान पर लुप्ताकार का चिन्ह, लुप्ताकार का चिन्ह इस तरीके से होता है एस। क्लियर है? जैसे हम लोग एस बनाते हैं ना, ये ये लुप्ताकार का चिन्ह है। किसका है? लुप्ताकार चिन्ह है, इसको ध्यान में रखना। चलो, तो विसर्ग के बाद वाले आ का लोप हो जाता है और उसके स्थान पे लुप्ताकार का चिन्ह ये वाला ये लगा दिया जाता है। जैसे कि प्रथमोध्याय है ना, संस्कृत में यूज करते हैं प्रथमोध्याय, द्वितीयोध्याय, इस तरीके से। तो प्रथम धन अध्याय प्रथमोध्याय, मन धन अभिलाषित मनो अभिलाषित, यश धन अभिलाषी यशो अभिलाषी। क्लियर? यशो आ की जगह, क्लियर है, ये लुप्त हो गया, इसकी जगह ये लुप्ताकार का चिन्ह प्रयोग में लाया जाता है। क्लियर हो गया? चलो, विसर्ग से पहले आ को छोड़कर किसी अन्य स्वर को होने पर और विसर्ग के बाद रा रहने पर विसर्ग लुप्त हो जाता है, और यदि उसके पहले ह्रस्व स्वर हो तो वह दीर्घ हो जाता है। क्लियर है? दीर्घ मतलब बड़ा। क्लियर? नि रस हो जाएगा नीरस, छोटी है बड़ी में बदल गई। नि धन रोग नीरोग। क्लियर? अब विसर्ग के बाद अगर शा शा सा होने पर या तो विसर्ग यथावत रहता है या अपने से आगे वाला वर्ण हो जाता है। अपने से आगे वाला वर्ण क्या? एक वर्ण आगे। क्लियर? निसंदेह, निसंदेह अथवा निस्संदेह, दोनों सही है। क्लियर है? या तो निसहाय निसहाय लिखो या फिर निस्सहाय, इस तरीके से हो जाएगा, यानी कि एक स्वर आगे। क्लियर है? चलो आगे चलते हैं, क्वेश्चन देख लेते हैं। दो वर्णों के मेल से होने वाले विकार को क्या कहा जाता है? आप सभी को पता है, दो वर्णों के मेल से होने वाले विकार को यानी कि परिवर्तन को, चेंजेस को क्या कहा जाता है? भाई सिंपल सी चीज है, संधि कहा जाता है। क्या कहा जाता है? संधि कहा जाता है। क्लियर है? तो ए उत्तर हमारा एकदम करेक्ट है। क्लियर? आओ आगे लेके चलते हैं। तो संधि कितने प्रकार की होती है, प्रश्न निकल के आएगा। तो संधि कितने प्रकार की होती है बताओ, एक, दो, तीन या चार? अब तक आपको पता हो गया होगा, है ना। तो भाई संधि हमारी कितनी, तीन प्रकार की होती है। क्लियर है?
क्लियर हो गया? तो संधि कितने प्रकार की होती है? यस, तीन प्रकार की होती है, स्वर, व्यंजन और <clears throat> विसर्ग। ठीक है भाई, स्वर संधि, व्यंजन संधि और विसर्ग संधि। क्लियर हो गया? चलो तो भाई इस तरीके से हमारी संधि होती है समाप्त। चलो भाई, तो क्या किया हमने? संधि की परिभाषा और संधि के भेद। ओके बच्चों, चलो तो आज की क्लास में बच्चों इतना ही। मिलते हैं अगले लेक्चर में एक नई एनर्जी के साथ। तब तक मुझे दो इजाजत और आप बने रहो Doubtnut के साथ। नमस्कार।